How to insert and eject SIM card in any Redmi Note series. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है इस Xiaomi की डिवाइस पर, ठीक है, कि कैसे करके आप जो है यहाँ पे, अ, सिम कार्ड को इजेक्ट कर सकते हैं, इंसर्ट कर सकते हैं। तो पहले हम दोस्तों इस वीडियो पर यह देखेंगे कि, अ, सिम कार्ड को कैसे जो है इंसर्ट करना है, ठीक है। सिम कार्ड इंसर्ट करना मेन है, तो हम सबसे पहले सिम कार्ड इजे, अ, इंसर्ट करने का तरीका देखेंगे। उसके बाद दोस्तों हम ये देखेंगे कि, अ, इजेक्ट कैसे करते हैं, ठीक है। तो सारा प्रोसेस जानने के लिए आपको वीडियो पूरा देखना है। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करें। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हमें यहाँ पर इजेक्टर चाहिए होगा, ठीक है। इजेक्टर दोस्तों आपको पता होगा कि क्या होता है, तो इजेक्टर पता नहीं है तो दोस्तों आप ये देख सकते हैं, ये है आपका इजेक्टर, ठीक है। तो इजेक्टर यहाँ पे दोस्तों आ चुका है। तो अभी दोस्तों आपको यहाँ पर एक होल दिखाई दे रहा होगा इस वाले ऑप्शन पे, ठीक है। तो इसमें आपको इजेक्टर जो है ऐड कर देना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये निकल के आ चुका है, ठीक है। तो ये हो गया दोस्तों हमारा सिम स्लॉट बाहर। तो अभी दोस्तों हमें क्या करना है, सिम कार्ड लेना है और सिम कार्ड को प्लेस कर देना है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं किस तरीके से करते हैं। तो इस फ़ोन को रख देता हूँ यहाँ पे। तो अभी दोस्तों यहाँ पे सिम वन कौन सा है ये देखते हैं। तो सिम वन जो है दोस्तों यहाँ पे, अ, लिखा हुआ, तो यहाँ पे है दोस्तों, ये वाला सिम वन है, ये वाला सिम टू है, ठीक है। अंदर का जो है वो सिम वन है। तो अभी हम सिम वन पे ऐड करेंगे। तो चलिए यहाँ पर ऐड करते हैं। तो ये हो गया दोस्तों ऐड। अभी नेक्स्ट पे हम क्या करेंगे, इसको यहाँ पे अंदर पे भर देंगे। तो ये हो गया दोस्तों इंसर्ट। तो इंसर्ट होते ही दोस्तों आप यहाँ पर देख लीजिएगा नेटवर्क आपको आ जाएगा। नेटवर्क दोस्तों यहाँ पर आ चुका है, ठीक है। नेटवर्क यहाँ पर आ चुका है, आप ऊपर में देख सकते हैं। तो अभी दोस्तों ये हो गया है कुडंट फाइंड सिम टू। तो सिम वन दोस्तों ऐड कर दिया है, तो ये तो होगा ही। तो अभी दोस्तों यहाँ पर हमारा जो सिम कार्ड है वो इंसर्ट हो चुका है, ठीक है। तो इस तरीके से इंसर्ट कर सकते हैं। अगर आपको इजेक्ट करना है, बाहर निकालना है, तो उसके लिए दोस्तों आपको सेम यहाँ पे ही इसको अंदर पे प्रेस कर देना है और उसके बाद इसको खींच के बाहर पे निकाल लेना है। तो आप देख सकते हैं, तो यहाँ पे आ गया सिम कार्ड बाहर, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आप जो है अपने Xiaomi के डिवाइस पर, ठीक है, कोई भी Xiaomi हो या फिर कोई भी एंड्रॉयड डिवाइस पे, अगर दोस्तों उसमें बैटरी रिमूवेबल नहीं है, बैटरी जो है यहाँ पर नॉन रिमूवेबल है, तो दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, आप सिम कार्ड को इसी तरीके से इजेक्ट करके, इजेक्ट भी कर सकते हैं और इंसर्ट भी कर सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगा आपको। तो अगर दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.